मृत्यु के बाद क्या होता है इस बारे में मैंने अपनी पुस्तक में तीन प्रकार से बताया है जीवात्मा को से संपर्क करने का। एक तो प्लेंचिट, दूसरा ऑटोमेटिक राइटिंग और तीसरा है हिप्नोसिस। हिप्नोसिस के माध्यम में से डॉक्टर Brian Weiss ने पूर्व जन्म और पुनर्जन्म की थ्योरी को स्थापित किया है। अब ऑटोमेटिक राइटिंग से क्या है कि सबसे पहले तो जीवात्मा से संपर्क करने के लिए मीडिएटर की आवश्यकता होती है। बिना मीडिएटर के जीवात्मा संपर्क में नहीं आती। जो पूर्व मृत लोग हैं और यदि उनका पुनर्जन्म नहीं हुआ है तो उनसे संपर्क करने के लिए मीडिएटर होना आवश्यक है। इस बारे में मीडियम, ओके, इस बारे में बहुत सारा काम स्वामी अभेदानंद जी ने किया है।
जिनको हम मीडियम बोलते हैं सर। हम्म। हम्म।
अभेदानंद जी रामकृष्ण परमहंस के शिष्य थे, विवेकानंद जी के गुरु भाई। उन्होंने अमेरिका में जाकर के वहां देखा कि लोग भूत प्रेत को बुलाते हैं। देखिए, भूत प्रेत और जीवात्मा की योनि में अंतर है। जीवात्मा अलग है, भूत प्रेत, भूत प्रेत क्यों बनते हैं? उनमें इच्छाएं हैं और वासनाएं हैं बहुत ज्यादा, या बहुत ही युवा अवस्था में किसी कारण से उनकी डेथ हो गई है, वो मुक्त नहीं हो पाए हैं, इसलिए वो भूत प्रेत बनते हैं। तो वहां अमेरिका में उनको मीडियम बन, बना करके लोग बाग भूत प्रेत को कॉल करते थे, वो आ जाते थे। दूसरा है विषय है ऑटोमेटिक राइटिंग। ऑटोमेटिक राइटिंग में जीवात्मा को परलोक से बुलाया और हैंडराइटिंग उसे मरे हुए व्यक्ति की आएगी और मीडियम जो है वो अपना हाथ में कलम पकड़े हुए है, तो वो उसके कलम पर कंट्रोल मरे हुए व्यक्ति की जीवात्मा का है। इसको ऑटोमेटिक राइटिंग से, इस बारे में मैंने बहुत से इंस्टेंसेस दिए हैं इसमें।